आप देख रहे हैं BHBC News.
नमस्कार, स्वागत है आपका। मेरा नाम है विपिन बेबाक। उत्तर प्रदेश में उनसठ हज़ार भर्ती के मामले में अभ्यर्थियों का आंदोलन जारी है। सोमवार को अभ्यर्थियों ने डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के आवास पर घेराव किया था। आज मंगलवार को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अभ्यर्थी धरने पर बैठे मंत्री अनुप्रिया पटेल के आवास के बाहर धरने पर बैठ गए। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी नियुक्ति पत्र की मांग को लेकर धरने पर बैठे शिक्षक अभ्यर्थी अनुप्रिया पटेल के आवास के बाहर मंत्री से मिलने की मांग को लेकर अड़े रहे। अभ्यर्थी अपनी तीन सूत्री मांगों को लेकर उनसठ हजार शिक्षक लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। उनकी मांग है कि हाईकोर्ट के आदेश का पालन किया जाए, नई सूची बनाकर नियुक्ति दी जाए और पुरानी सूची बनाने वालों को हटाया जाए। उधर मंत्री आशीष पटेल के आवास के अंदर प्रदर्शन कर रहे उनसठ हजार शिक्षकों में एक युवती की तबीयत खराब हो गई। इसके बाद युवती को आशीष पटेल के आवास के अंदर ले जाया गया। जानकारी के अनुसार आशीष और अनुप्रिया फिलहाल अपने आवास पर नहीं हैं, वे प्रयागराज में हैं। लौटकर अभ्यर्थियों से मुलाकात करेंगे। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने आज मंगलवार को सुबह अपना दल एस पार्टी कार्यालय का भी घेराव किया। अभ्यर्थी हाईकोर्ट लखनऊ के डबल बेंच से दिए गए फैसले का पालन किए जाने की मांग को लेकर मंत्री के घर के सामने धरने पर बैठे। सैकड़ों की संख्या में पहुंचे अभ्यर्थी यहां लगातार नारेबाजी कर रहे हैं। इस दौरान यहां मौके पर भारी पुलिस बल तैनात किया हुआ है। प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल ने बताया है कि वर्ष 2018 में यह भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी। जब इसका परिणाम आया तो इसमें बड़े स्तर पर आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के साथ अन्याय किया गया और उन्हें नौकरी देने से वंचित कर दिया गया। एक लंबे आंदोलन और न्यायिक प्रक्रिया से गुजरने के बाद बीते 13 अगस्त 2024 को लखनऊ हाई कोर्ट के डबल बेंच ने हमें आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के हित में फैसला सुनाया है और नियमों का पालन करते हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिए जाने का आदेश दिया है। लेकिन सरकार इस प्रकरण में हीला हवाली कर रही है। हम चाहते हैं कि सरकार जल्द से इस प्रकरण का समाधान करे और एक शेड्यूल जारी करके बताए कि हमें पीड़ितों की नियुक्ति कब की जा रही है। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC News channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।